आज का हमारा टॉपिक है scope and excitement of physics, जिसमें हम सबसे पहले स्कोप को डिस्कस करेंगे। The scope of physics is truly vast, बहुत ज्यादा फैला हुआ है। आप देखते हो हमारे पास छोटी से छोटी चीज इलेक्ट्रॉन भी है और बड़े से बड़ा आपके पास एस्ट्रो एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट्स भी हैं, जैसे प्लैनेट्स हैं। इन सब की स्टडी आपकी कौन कर रहा है? फिजिक्स कर रहा है। तो जनरली हमने फिजिक्स को दो हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है। एक है आपका मैक्रोस्कोपिक डोमेन और दूसरा है माइक्रोस्कोपिक डोमेन। मैक्रोस्कोपिक डोमेन जो है वो स्टडी करता है astronomical objects, terrestrial objects. Terrestrial हुए जो आपके अर्थ के ऊपर जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं, और एस्ट्रोनॉमिकल हुए जो आपके स्पेस में जितने भी ऑब्जेक्ट हैं। और दूसरा है आपका माइक्रोस्कोपिक डोमेन। माइक्रोस्कोपिक डोमेन में आपके पास आते हैं इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूक्लियाई। तो ये सारे के सारे आपके क्या हैं, ये माइक्रोस्कोपिक डोमेन को डिफाइन करते हैं। तो मैक्रोस्कोपिक जो स्टडी है उसको नाम देते हैं हम क्लासिकल फिजिक्स, जो 1900 से पहले पहले की गई थी ज्यादातर, ठीक है। और जो माइक्रोस्कोपिक डोमेन है उसको हम मॉडर्न फिजिक्स कहते हैं। मॉडर्न फिजिक्स में आपके पास जो स्टडीज हैं वो ज्यादातर आपकी 1900 ईस्वी के बाद की गई थी, ठीक है। तो हम क्या कह सकते हैं कि at one end physics includes the study of electron, proton, nuclei, जिनका साइज बहुत छोटा है और जिसको हम माइक्रोस्कोपिक डोमेन कहते हैं। और अदर एंड पे हम स्टडी कर रहे हैं एस्ट्रोनॉमिकल फिनोमिना, जिसमें गैलेक्सीज हैं, एंटायर यूनिवर्स है, जिसका साइज बहुत बड़ा है, इसलिए इसको हम नाम देते हैं मैक्रोस्कोपिक डोमेन, ठीक है। उसके बाद हमारा टॉपिक आता है excitement, कि फिजिक्स को पढ़ रहे हैं उसमें कुछ एक्साइटेड भी है। तो हम देखते हैं कि हमारे पास फ्यू बेसिक कंसेप्ट और लॉज हैं जो हमारे बहुत सारे फिजिकल फिनोमिना को एक्सप्लेन कर देते हैं, ठीक है। बहुत सारी चीजों को हम एक फिनोमिना से एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आपके पास ग्रेविटेशनल लॉ है तो आपने कल देखा था, उससे हमें कितनी चीजें एक्सप्लेन कर दी थी। फॉल ऑफ एप्पल है, प्लैनेट्स की रिवॉल्वमेंट है, ठीक है, रेवोल्यूशन ऑफ प्लैनेट, सब इसमें आप एक, एक ग्रेविटेशन के लॉ से एक्सप्लेन कर सकते हो। आपका लाइव ट्रांसमिशन है, टेलीविजन पे आपके प्रोग्राम आ रहे हैं, वो क्यों पॉसिबल है? Just because of physics. Use of robots है, किसने बनाए? फिजिक्स ने बनाए। हेल्थ साइंसेज में एक्सरे है, ठीक है, और आपके, अ, अ, इसके अलावा एंडोस्कोपी होती है, बहुत सारे और भी सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो आपके फिजिक्स की देन है, ठीक है। Exploring the new sources of energy, nuclear energy हमने, अ, रिसेंटली, अ, ज्यादातर यूज की हुई है, देख रहे हैं आप न्यूक्लियर एनर्जी का यूज किया जा रहा है। इसके अलावा भी बहुत सारे सोर्सेज ऑफ एनर्जी हैं जो आपके किसने एक्सप्लोर किए हैं, वो सारे आपके फिजिक्स ने एक्सप्लोर किए हुए हैं।
इसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक है physics in relation to other sciences. जैसे हम बात करें केमिस्ट्री की, तो केमिस्ट्री में मान लो हमने एटम का स्ट्रक्चर पढ़ना है, रेडियो एक्टिविटी के बारे में पढ़ना है, एक्सरे डाइफ्रैक्शन के बारे में पढ़ रहा है, तो ये सब चीजें हमें कौन हेल्प करवाता है, कौन पॉसिबल कर पाता है, वो है फिजिक्स। ठीक है, फिर बायोलॉजिकल साइंसेज में हम देखते हैं कि आपके पास ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप है, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है, एक्सरे है। ठीक है, वो हमें जो वैरायटी ऑफ एप्लीकेशन है बायोलॉजिकल साइंसेज में वो कौन प्रोवाइड कराता है, वो भी आपकी फिजिक्स प्रोवाइड करवाती है। फिर मैथमेटिक्स जो है, मैथमेटिक्स हम बोलते हैं मदर ऑफ ऑल साइंसेज। तो जो आपकी फिजिक्स की थियरीज हैं उसमें आपको मैथमेटिकल कंसेप्ट का यूज करना पड़ता है। That means mathematics help करता है हमें फिजिक्स में थियरीज को बनाने में। ठीक है, अब हम सोसाइटी पे आते हैं, फिजिक्स रिलेटेड टू सोसाइटी। आपकी जो सोसाइटी है उसमें फिजिक्स का क्या रोल है, तो हम देखते हैं टेलीफोन यूज हो रहा है, मोबाइल यूज हो रहा है, ठीक है, जिससे हम एकदम से आपके मैसेज दूसरे को कन्वे कर सकते हैं। फिर आप रेडियो देख रहे हो, टेलीविजन, सैटेलाइट्स हमारे पास हैं। सैटेलाइट आपके किस काम में आते हैं, आपके वेदर फॉरकास्टिंग में काम आ रहे हैं, आपके टेलीविजन ट्रांसमिशन में काम आ रहे हैं, और भी कम्युनिकेशन, मोबाइल में भी आपके सैटेलाइट का यूज है। ठीक है, और वॉर हेड में भी आप सैटेलाइट का यूज कर सकते हो। तो ये सब चीजें आपकी किसने सोसाइटी को दी हुई है, ये फिजिक्स ने दी हुई है। आप ट्रांसपोर्टेशन का यूज कर रहे हो, ट्रांसपोर्टेशन में आप देखते हो इंजन बना हुआ है गाड़ी में, इंजन किसने बनाया, इंजन फिजिक्स ने बना के दिया है। ठीक है, टायर की, टायर घूमते हैं, उनका कैसे वो घूमते हैं, उनका रीजन क्या है, क्यों आपने उनको एक राउंड शेप में लिया हुआ है, फ्लैट क्यों नहीं लिया हुआ है, सब चीजें आपको कौन हेल्प कर रहा है, ये फिजिक्स हेल्प कर रहा है। इलेक्ट्रॉनिक्स में कंप्यूटर, लेजर्स, ये सब चीजें जो लेजर आप देखते हो, लेजर आपके कैंसर ट्रीटमेंट में भी यूज किए जाते हैं। कंप्यूटर्स का यूज आपको पता है। इलेक्ट्रॉनिक्स में आप देखते हो एलईडी बल्ब आपके आगे हैं, पहले आप कैसे बल्ब यूज करते थे, आज के टाइम में हम एलईडी बल्ब यूज कर रहे हैं। ये सब चीजें जो आपकी कंट्रीब्यूशन है किसने दी है आपको, फिजिक्स ने दी है। Exploration of new sources of energy हो तो मैंने आपको अभी भी डिस्कस किया कि आपने बहुत सारे न्यू सोर्स ऑफ एनर्जी जो एक्सप्लोर किए हैं वो फिजिक्स की हेल्प से ही किए हैं। फिर उसके बाद आता है physics in relation to technology. Technology the application of principle of physics for practical purposes. हम फिजिक्स के लॉज बनाते हैं और उनको प्रैक्टिकली यूज करते हैं। जैसे मान लो कोई लॉ बनाया और इंजीनियर्स उस लॉ को यूज करके क्या बना रहे हैं, गाड़ियाँ बना रहे हैं, ठीक है, कोई इंस्ट्रूमेंट तैयार कर रहे हैं। जैसे ये सर्वे कहता है कि physics sometimes, uh, a survey of development of physics shows that sometimes technology gives rise to new physics. मतलब कि आपकी जो नई तरह की फिजिक्स निकल के आती है वो भी आपकी क्या है, फिजिक्स का ही सर्वे है।
आप टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हो और उससे एक नई तरह की फिजिक्स बना लेते हो। जैसे एग्जांपल के लिए हम बोलते हैं कि वायरलेस कम्युनिकेशन हो रही है, तो वायरलेस कम्युनिकेशन किसकी वजह से हो रही है, किस, कौन सा लॉ यूज़ किया गया उसमें, इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म का लॉ। तो आप एक लॉ से एक नई टेक्नोलॉजी तैयार कर रहे हो। उसके अलावा आपने कुछ आपको मैं नोट्स दूँगा, वो भी आपने रीड करने हैं।